नए बलेबाज रंधीर ये लिजिये एक और विकेट का पतंग होता हुआ सेद इस रंफाया रंधीर आए और गए ओवर्पीज जिलेवरी थी मिड़र मिड़ाफ के ऊपर से खेलना चाहते थे टैम नहीं मिला और सीधा वहां मौजूद फिल्डर के हाथों में सेद की इस ओवर्पी दूसी सफलता आए टीम को दिखा जो के यह तीन विकेट का पतंग हो चुका पुदा रहा हुआ प्ट पुदा रहा हुआ प्ट पुदा इस पुदा रहा हुआ एक एशारिया तीन गेंदर तीन रण तीन विकेट के नुकसान पर सेयर इस और हाई ट्रिक लेट्स ट्री ये रक्षामान है दंक से खेला गया ये शॉट है अपू द्वारा और एक रण लेन के साथ ही इपना उनों खाता खोला अज़े आज़े आज़े बेतरीन गेंदबाजी मैं समझता हूँगी जिस तरह शुरुवात की है रूप नराइमपुल जीपी के गेंदबाजों ने वो काफी कमाल की शुरुवात की है अपनी दूसरी ओवर में तीन सफलताएं उन्हें मिल चुकी है जीतू संगम और अंधिर के तोर पे तीन बलेवास आउट सीधे हाथों से खिलेगा यह शौट जाएगी सीधा फिल्लर के हाथों में यहाँ विक्य सिना दो ओवर की हुई समाप्ती दो ओवर के खात्मे पे पांच रेन तीन विक्ट के नुकसान पे स्लान पूर जीपी का स्कोर चलिए कुसान प्रेंस Lal सी फाथ प्रशृष्ट में प्रेंस भातीन प्रमाग्ट प्रेख फिर नुकर बॉल हो तो गामिल खी प्रम मील्टmill पड़्स हम कोई फ्रेमे हुए दिस इस थर्ड ओवर अफ इस मैच शुबम सिंग बिलकुल तयार है गेंद बाजी करने के लिए क्वाड़ा एंड से और स्ट्रैक पे रहेंगे अजे बौरी मैं समस्ता हूँ कि दोनों बहले बाजों के ओपर एक बहुत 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 जिम्हदारी है के बीज में एक अच्छी साज़िदारी की जरूरत तिसने ओवर लेके आए हैं शुबम सामना करेंगे बले बाज अजे बौरी पांच नर तीन विकर के नुकसान पे सलानपुजी पिक स्कोर ओवरपीज जिलिवरी नो आंके दिशा में फिल्डर विक्य सिना मौजूद एक है लेने में कामियाब होंगे बले बाज अजे बौरी छे तीन विकर के नुकसान पे मैं समझता हूँ यहाँ पे गुडू भाई की या अच्छी पार्टनर्शिप की जरूरत है फूल टो जुलिवरी यह खराब गें सही दिशा पहला चक्का इस नहीं कहाँ पहला चक्का अपू के बले से आते हुए गेम को मोमेंटरम को चेंज करने की जरूरत इस नहीं करें गदेगा इसाम प्राइब का भी है भी है वाई आव आफ़ी में ऐख रहते हैं पार्पनेंगे जरूरत पार्पनेखलेना जोजिक सर्फिए वाई व्यूरत करता है पार्पनेज जिए जोड़ाँ थेगे जोगिए इसको देखें आडे अपील तो यहां हुई एक हमपाय संटुष नहीं आज के हमारे आनुबविया मपाय संगीत बडचार्जिघरी हमारे मैन अम्पारिन्ग में अब बाला हमारे लेग अम्पारिन्ग में अब बाल कटो भी दे बंव भी ती चार बंवारू है इच्छी गैन व बीटिफुल डिलिविरी बेन कर दो अब गपने हन्ट कर इसों आप येंज कर तो वह कै क्या है रहा है? पैंबी जी शर्ट तरह रहे इलेका पर सकार दिलीकला वाव इसी के साथ ओवर की भी समाप्ती तीन ओवर की समाप्ती पे एक मैंट जी हाँ तीन ओवर की समाप्ती हुई अठारा पे तीन सलानपू जी पी का स्कोर एटीन बाइड लॉस अफ्री विकेट्स आफ्र त्री ओवर्स आज मैं दश्रों को बता दूँ कि आज ये हमाई लिए बहुत ही गर्व का पल है क्योंकि इस साल भी हर साल की तरह हम सब एक हुए हैं और इस बाइड शांदार लाइफ गेम आप हमारे यूटूब चैनल में देख सकते हैं यूटूब चैनल में आप लॉगिंग करें बिंगाल स्पोर्स लाइफ को जोने बहुत शांदार तरीके से इस गेम को इस्टूनमाइन को कामियाब बनाने के लिए अपने यूगदान दिया है शांदार लाइफ टिली कास्ट हमारे यूटूब चैनल पे बिंगाल स्पोर्स लाइफ में आप देख सकते हैं हमारे लेट बैंक के इस्टूनमाइन का भरपूर आनन ले सकते हैं आप हवा में गेंद फिल्डर नीचे है कोई गलती नहीं विक्य सीना ने कैश को पकड़ लिया देब दूद को पहली गेंद में सफलता अजय बोरी ओवर पीच डिलिवरी थी उठाक के खेलना चाहते थे लेकिन टाइम नहीं कर पाए और बहुतरी बेतरी इन जजज कैस विक्य सीना दौरा शांदार कैस चोथे विक्यट का पतंग होता हुआ ठारा पे चार चोथा ओव का खेल चारी अपनी पहली गेंद में सफलता दिलाई अपनी टीम को दिव दूद ने दायने हाथ के बेतरी गेंद बाज एक अच्छे वातरवरन आप बेतरी ना औरगनेजिंग के द्वारा स्लांग पूर ब्लॉक को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा और उनकों मैं मुबारक बात देना चाहूँगा कि नए बलेबाज देने हाथ के नए बलेबाज राना बलेबाजी करने आए है सामना करेंगे द्यव दूद का पहली गेंद उठा करके मीड़ विकिर्ट दिशा में खेलना चाहते हैं लेकि फिल्डर वहां मौझूद होंगे एक अन लेने में कमियाब राना शुरुआती जड़के जरूर लगे हैं यहां पर सरान बूले कि यह एक छोटा फॉर्मेट है अगर कोई भी दो बलेबाज अपनी बाच्छी बलेबाजी कर लेता है और सेट होता है अप्पू जो के दो छक्के लगा के बेद्री बलेबाजी कर रहे है ये लीजीए एक और सफलता अपने टीम को दिला दी फिर से वही नजारा विक्की सिना बिलकुल तयार थे और कहीं न कहीं यहां पर निराश होंगे सलान बूलेबाज एक और विकेट का पतंग होता हुआ पांच हुआ विकेट नाइटीन नाइटीन बादया विकेट चाथे वह उबर का खेल जारी अधिक कर ले ना उसो क्या करना हो ठीक कर लो को बढ़े हैं तो काल हो आज इस्टाडिंग में ऐसा ही होता है जा आए लागा अधिक कर लो बाड़ा जाए तो बढ़े इस्टाट में सुद्पा इसा था है ये एक और मौका ओ वाट आप कैच वाट आप कैच और स्टेंडिंग फैबिलस क्या रणिंग कैच ये विक्टे बिलकुल पजचल की तरह गिर रही है सलान पोची पी की एक और विकेट की पतंग होता हुआ च्छटा विकेट का पतंग और इस ओवर में देवदूद ने तीन विक्टे ली ओ कमाल की गेम दे गेंद बाजी ओवर है ट्रिक रहा इनका तीन सफलता है इनके नाम अभी भी एक गेंद बागी और अभी आप होकर की गए और इनका नाम भी शैस शैलेश है ओ माफ किजीगा राना और ने वरे बले बाज राना थे शैलेश ये एक और मोगा ओ चार विक्टे एक ओवर में चार विक्टे क्या कमाल कर दिया है देव दूत ने क्या गेंद बाजी है पुरी तरह अपने चकरवी के जाल में बले बाज को फ़साया आए और गे शैलेश चार ओवर की समापती पर ट्वटीवन फोर सेवेन ओ ट्वटीवन यहां बेहार इसकोर अपडेट करें प्लीज 247 एक लाएव एखन के थिस स्ट्रक्वाइब शट्राइक पार आव और लेकित क्यों ने पर आपक अपर आप आफ अप जरसी ना महलेगा अप्डेट क्यों ने कर आएब करें यहां पर दिए यह प्रफेपर नहीं को इस ओवर के बाद मैं ठीक का दे रहा हूं देखिए यहां पर लाइव में फॉब्लम हो रहा है बात समझे एक पेपर में इनको जर्सी नमम लिख करें दीजिया यह फोटो दीजिया आप जासी नंबर आपके पास रहेगा आपके पुछने के जरुरुवत नहीं है आप सुख किजिएगा बोलादर एक में एक में एक मेंट कोन बॉलिंग कों करना है साथ वी करना है बोल दे बोल दे शाट इस दफ़ा ऑफसेट की दिशा में यह बेतरीन अपर कट शालेश के बले से मैं कह रहा हूं कि छोटा फॉर्मेट है लेकर कोई भी बदो बलेबास अंतक एक बेतरीन बलेबास ही कर लेता है तो मैं समझता हूं यह कंपेटिटिव टोटाल स्कोर बोड में लग जाएगा सेंड दा बॉल प्लीज सेंड दा बॉल प्लीज क्योंकि आज पहला दीन है जरा से मैं थोड़ा वक्त जरूर लगता है पहला दीन पहला स्टेशन है मैं उमीद करता हूं कि सब कुछ कुछी घंटे में ठीक हो जाएगा तब आपको भरपूर आनद मिलेगा लाइव गेम मे में भी और मैच में भी और मैं आशा करता हूं कि सभी दशक कुछ देर के बाद हमारे लिफ्ट बैंड के स्मार्ट में चले आएंगे दूसरे मुकाबला के लिए पिल्कुल तयार है अलाडी जीपी और जीपूर जीपी दोनों टीम के कैप्टन डैश पर आ जाए है यहां पर लेकिन बहुत अच्छी फिल्डी यहां पर रॉन अट होने का मौका यह क्या हो रहा है इस तरह से यह सुसाइड और बिल्कुल यह गलत कॉल बल्लेबास बिल्कुल रॉन लेने की तयार नहीं थे विश्वजीत ने एक रन लेने की कोशिश की यहां बल्लेबास शालेश ने उन्हें मना किया और एक और विकेट का पतंग आठ वाँ विकेट का पतंग होता हुआ यह दुर्भाग के पूर्ण लूप से रन अठ होकर के विश्वजीत ड्रग ओट में वापस जाते हुए हुआ कि नाए हुआ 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 हाँ पिलिज बैचमने करेंगे नाउन स्टाक पे जसी नंबर नहीं है सौरब एक मौका जरूर बना था इसको यहां लखे भिया पाच्वावा का खेल जारी ट्वाइट का इशारा हमारे अनुबभी अंपार संगीद भटाच्यारिया दौरा कहीं ने कहीं बिलकुल यहां पे रूप नरायम पूर की जीपी के टॉस जिरके पहले फिल्लिंग करने का फैसला किया था और बिलकुल यह सही फैसला साबित होता हुआ अब तक बेतरीन गेंद बाजी देखने को मिली है दिवदू दौरा पहले अपने पहले वरनों चार सफलता है अपने नाम की और इस तरह आठ विकेट का पतंग हो चुका है 28 फूर एट हलके हाथों से खेला हुई यह शॉट इसी के साथ ओवर की समाप्ती पांच ओवर की समाप्ती पे 28 फूर एट अगले टीम अलाडी जीपी के कैप्टन और जीतपूर जीपी के कैप्टन हमारे कमिटी मेंबर से मिले अलाडी जीपी और जीतपूर जीपी जल से जल पांच मिनट के अंदर हमारे कमिटी मेंबर से आके हैं और डैश पे मिले मैं आफ कर रहा हूँ यहां पे दो को आफ कर रहा हूँ सेद ने किया यहां पे क्लीन बोल्ड शलेश यादव बोल्ड हो गेट अकोर्ट में वापस कमाल की गेंदबाजी को डूबाई रुपनायं पुजीवी के गेंदबाजी मातर स्कोर बोल्ड पे 28 दानी लगे है और नौ विकेट का पतंग होता हुआ है आट ओवर के फॉर्मेट में मैं नहीं समझता कि एतनी बेतरी गेंदबाजी कहीं न कहीं पूरे दबाव बनाने में काम्याब रही है गेंदबाजी टीम रुपनायं पुजी पी बेतरीं गेंदबाजी लामा दौरा शुबाब देफदूत स्यद ये तमाम गेंदबाज एक आकर मकरूप अक्तियार किये हैं अपनी पहली खेल में पूरा जोन लगाया है आद यहां दिखिए अठाइस शीव शंकर शीव शंकर पहली मैच में इस तरह की गेंदबाजी जो देखने को मिल रही है वो कमाल की एक गुड़ू भाई वाट डिलेवरी वाट ब्यूटिफिल बोर्बा सेयद एक अनोबे भी गेंदबाज है काफी सालों से टेनिस बॉप क्रिकट खेल लेया और इंग ऑल टेनिस में एक बहुत बड़ा नाम है लेट बैंक में लास्ट एयर भी उनने का परफॉमेंस काफी कमाल कर रहा है आप बहुत दीनों से मैंने एक बेहतरी नार्लोंडा इस दफ़ा भी पॉँपे लगी गेंदबाद रन लेने का कोई मौका नहीं ये पहला मुकाबला सलान पूच जी पी और रूप नरायन पूच जी पी के बीच चल रहा है जहां पे रूप नरायन पूच जी पी पूरी हावी कोई भी बलेबाज के बीचों में अच्छी साजिदारी नहीं हो मैं समस्ता हूँ कि कहीं न कहीं बिल्कुल बहुत हर्बली में थे बहुत ही तेज रन बनाने की सोच में थे और मुझे नहीं लगता है कि आठ हुआ खिलनी चाहिए मैं समस्ता हूँ आठ हुआ खिलनी चाहिए कि कुछ कम से कम कुछ ऐसे टोटल इसकोर बोट पे लगे जहां पे एक माइश देखने का मज़ा हो और इसी के साथ ओवर की भी समाप्ती विकेट मेडन चे ओवर की समाप्ती पे 28 रन नौ विकेट के नुक्सान पे 28 फॉर 9 आफ्टर 6 और ये साथ ओवर लेका है देवदूद एच लेकिन दोनों फिल्डर के गैप से निकलिए गेंट सीमा रेखा के बाहर चार रट अच्छा शाट आज के दीन का ये पहला मुकाबला चल रहा है और जहां पर मैं बया दो कि दो दशक हमारे ऑनलाइन दशक है अपने यूट्यूब चैनल पे बेंगाल इस्पोर्स लाइफ को सब्सक्राब करें एक बेतरी लाइफ टेलिका चैनल ये शाट है क्या नहीं बिल्कुल छे रहन जाएगी वड़ शाट लॉंगन के ऊपर से ये शांदा च्छका कहीं नहीं मैं समझता हूँ गुडू भाई कि बैटिंग कराम बहुत नीचे तक बहुत देब तक क्यूंकि आखरी नमबर के बलेबाद इस तरह के बलेबाजी कर रहे हैं वही सोच रहे हैं कि आप पर बलेबाद अगर थोड़ी से अच्छे बलेबाजी करते हैं तो सैथ तस्वीर बदल सकती थी लेकिन देवदूत यहाँ पे चार विगेड ले चुके हैं यह क्या पंजा मारेंगे यह दिखना होगा दिल्चस बहुत यह बेतरी गेंद बाजी कर सटीक गेंद बाजी सही लाइन और सही दिशा में गेंद बाजी कर रहे हैं जिनके आद दिस पहली ओवर में चार सफलता हैं 3849 हलके हाथों सख्या लगया इस टिटों फिल्डर गया हैं पर कोई रन लेगी का मौका नहीं है मैं इसमें बता रहा था गुडू बाजी देदूर के देखने को मिली है दाएं हाथ के गेंद बाज हैं आयुवा गेंद बाज हैं और वैरिशन हैं गेंद में इनकी अच्छी गेंद बाजी करते हैं और वैरिशन डालते हैं गेंद बाज को अन दा राइस गेंद बाजी करने में माहिर है अच्छा रन अप अच्छा एक्शन ये बहा जाती भी गेन बिलकुल यहां पे पूरी तरह बले बास को बीट किरने में कम्याब हो रहे हैं गेन बास बिंगाली स्पोर्स लाइफ जो कि यूटुब चैनल में आप सब्सक्राब कर सकते हैं इस टूनमैंड को लेफ बाइंक के शांदा नॉकट टूनमैंड को आप सस्क्राब कीजिए बिंगाली स्पोर्स लाइफ में बिलकुल हमाय साथ जुडिये ओ डॉट पे डॉट डॉट पे डॉट पे डॉट डॉट पे डॉट इस डॉट के साथ ओबर की भी समापती साथ ओवर की समाप्ती पे ठटी एट नौ विकेट के नुकसान पे कही ने कही अच्छी शुरुवाद रही है रूप नायमपू जी पी की बहुत ही अच्छी शुरुवाद पर अच्छी शुरुवाद रहा है अभी जीट अपना पहला और टीम का यह क्ता भी होब बादर ने बभीजीद बादर ने बभीजीद शॉट बाद इस्टेट ओ माई गाड ओ माई गाड यहां पे देखना होगा क्या ये सीमा रेखा के अंदर गिरी गेंद लेकिन आमपार डिसीजन इनने एक और मौका था विक्की सीना के पास कैश पकड़ने का लगबग पकड़ी लिया था लेकिन यहां पे थोड़ी सी चुके अभी जीत ये देखिए बहुत उपर गई है गेंद फिल्डर नीचे है गेंद बाज ने बिलकुल गोड़न बोल 7.2 बॉल साथ ओवर दो गेंद में मातर 49 रणों में पूरी इनिंग की समाप्ती हो गई सलानपूर्ज जीपी ने निधारिक साथ ओवर दो गेंदों में 49 रणी बना पाई और 40 का टागेट दिया है रूप नराएंपूर्ज जीपी को आज किस उबे मैं धन्यवाद देना चाहूँगा हमारे मंच पे उपस्तित जितने भी हमारे अथिती हैं जितने भी हमारे माननिय अथिती वहाँ पे मौझूद हैं सभी का धन्यवाद मैं धन्यवाद देना चाहूँगा सरानपू ब्लॉक के तमाम युवाओं को जिन्होंने ये शांदार टुनायमेंड का आयोजन किया है आज दूसरे साल में स्वरगिये मानिक उपाद्याजी स्वरगिये पपो उपाद्याजी मेमोरियल नौकट किके टुनायमेंड मैंड में सभी का स्वागत है आज का पहला दिन और पहला मैच बिल्कुल जारी है और शांदार लाइफ लाइफ टेली का जो यूट्यूब चैनल पे हमारे आप सब्सक्राब कर सकते हैं बेंगाली स्पोर्ट्स लाइफ को ये शांदार आयोजन के लिए मैं सभी का धन्यवाद दिना चाहूँगा और साथ दर्शक जो हमारे साथ जुड़े हैं उनके भी मैं तैदील से शुक्रिया आदा करना चाहूँगा झाहूँगा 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 झाल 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 क्या कमाल के बले बास है क्या इस बले बास के अंदर पर दिवा है अच्छे अच्छे शुरूआद रूपन राइब को जी पी द्वारा ये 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 अच्छी वापसी गेंद बास द्वारा जीतु पांच केंदू का खेल हुचुका पांच केंदू का खेल हुचुका। सतरा बिना किसी नुक्सान के रूप नरायन पूर जीपी का स्कॉर यह लीजिये औली जी एक औली जीये कमाल की बले बाजी एक्सलेंट शॉट तो इलिगेंट तो बीटिफुल इस लोकिंग लागा वाव। वाड़ बैटिक। पहले ओवर की समापती पे 23 विदाट लॉस। रूप नरायन पूर जीपी 23 विदाट लॉस अफ्टर वन पहले ओवर की हुई समापती 23 बिना किसी नुक्सान के रूप नरायन पूर जीपी का स्कॉर एक बेतरी शुरुआद दिलाई है आमित मंडल ने निशांत अगरवाल दोनों ही बेतरी बले बाज बले बाजी करते ह अपू दोरा अच्छी डिलिवरी डॉट कराने में काम्याब हुए गेंद बाज अपू अब मैं समस्ता हूँ गुडू भाई कि बहुत अच्छी शुरुआत रही है जिस तरह से अमित मंडल ने पहली ओवर में शांदा 23 रन बटो रे कहीं ने कहीं बहुत ही करीब जीत के बहुत करीब जाते हुए टीम अच्छी गेंद ब्यूटिफुल डिलिवरी कैप्टन पूरी ताकत पूरी जदो जोहत करते हुए कहीं ने कहीं निराशा की बिलकुल यहां पे हो बहुत एकने को मिल रहा है कहीं ने कहीं बले बाजी उनके अच्छी नहीं रही और 40 रन की ट मंदल के आखमन परपारी की वज़े से निशान का यह ब्यूटिफुल कवर ड्राव लिंग जाएगी सिदा फिल्डर सैलेश के हाथों में एकन लेने में कामयाब हैं बले बाज एकन के सारी स्कूर बोज़ा 24 बीना किसी नुक्सान के क्योंकि आज पहला दीन है पहले सुबा है पहला सेसर है कहीं ने कहीं हमारी कम्मिकेशन में कहीं ने कहीं कुणी मुश्किल हो रही है लेकि मैं आशागरता हूँ सब कुछ चीक हो जाएगा बहुत जल्ड स्कोरर कमिंटेटर बिल्कुल एक साथ बैठेंगे क्योंकि देखने वाले हमारे वीवर्स को कोई दिक्कत ना हो बिंगाली स्पोर्स लाइव यूटूब चैनल पर या इस मैच का सीधा परसारा आप देख सकते हैं अमित मंदर दुबारा इस ट्रैक पर दूसरे वगार खेल जारी 24 ही न किसे नुक्सान के ये लिज्ये वा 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 रे तेरा बला माशा ला माशा ला वाट बैटिक लूगने शाट लूगने स्टमीं तर्फिल दसाव और फिल दा मैचिक है अमीद मंडल ओ मैं गड़ वड़ शाट बाग तो बाग 6-6 तो बीटिफुल तो इलिगेंट इस लोगिए अवाव अमीद मंडल इस अन फाय इस चक्के के साथ इसकोर पहुचा 36 विदर्ट लॉस सिमात्र चार रन दूर कहीं न कहीं मुझे ऐसा फील हो रहा है कि इसी ओवर में शायद ये मैच खतन हो जाए इस ओवर की आखरी गेंट रिवाज खेलने की कोशिश न काम रहे अमीद मंडल क्या बल्ले बाजी की है क्या शौर्ट खेला है दिल जीता है इस पहले बाज ने 36 दो वर किसमात्र पे बिना किसी नुकसान के रूप न रहा है पूर जीपी का इसको कहीं न कहीं एक मजबूर टीम है रूप न रहा है पूर जीपी की जिस तरह से गेंद बाजी देखने के मिली उस तरह पहले बाजी अमीट मंडल और अम निशानत अंगरवाल निशानत अंगरवाल जो कि पिछले सीजर में काफी जबदा इनका बल्ला बोल रहा था आशा करता हूँ कि इस दफ़ा ये को पहला ही मैच है अभी और भी आगे बहुत सारे मैचेस खिलने है लेकि शुरुआत यहां पे काफी अच्छी रही है मैं समस्ता हूँ जिस तरह से मैच में पकड़ बनाए गेंद बाजी बुलकर हावी थी पहले बाजी में भी हावी अब तक एक वी विकेट का पतंग नहीं हुआ है शीव शंकर गेंद बाजी के लिए तयार है क्वाडर एंट से गेंद बाजी करने आएंगे और सामना करेंगे पहले बाद निशान अंगरवाल 36 बिना किसी नुक्सान के टॉस के लिए चले आएंगे हम लोग दोने के ये शौट देखिए इस बार कवर के ऊपर से छेडर खेल समाप ये दस विकेट से इस मैच को जीत लिया है दोने टीम से कैप्टन के गुजारिश है कि आप प्लीज टॉस के लिए चले आएं अपनी पोजिशन भी आप रहें आलाडी जीपी आएंड जीत पूर्ट थालाड़ आप प हलाडी जीपी और जीटपो जीपी अपनी दोनों टीम पूरे टीम के साथ यहां पे चले आए क्योंकि आप चार आउटसाडर को ले सकते हैं कहीं पे अगर कोई कन्फिजन होता है तो वो दूर हो जाएगी इसलिए हम चाहते हैं कि आप अपने टीम के साथ चले आए अलाडी जीपी की टीम अजरुद्दीन शुबम हेमान शुब अमित पॉर्ट जीपी राज अफ्ताव सद्दाम मुईन सुमित विनोर एंबूर की फॉर्टिन फिले कलिए अलाडी जीपी जो प्लेइंग 11 है वो आप चले आए जो प्लेइंग 11 है केश टूनरमाइंड का सुबह का ये दूसरा मैच अलाडी जीपी खेला जाएगा अले किया को देखते हैं तो प्लेइंग 11 है प्लेइंग 11 है प्लेइंग 11 कलना कनफर्म हलो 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 प्लेइंग 11 में नहीं है वो उसको दूमें डूक जो यहां पर हलो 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 अलेड़ जीपी और जीटपूर जीपी अलेड़ी कैपटन प्लीज यहां पर रुकें टॉस के लिए अलेड़ जीपी और जीपूर जीपी के कैप्टन बिलकुर इस तरह पे तरह है कैमरा हमारा इस तरह है बिंगावल इस्पोर्स लाइफ हमारा यूट्व चैनल में देख सकते हैं अरुटेवलों चैनल में पारफर्म में हैं बाइस फिल्डर्स चैनल में अंपार इसे जिस पार अधिए लिए फार्स लिसे नहीं हैं त्व एंपर सेटर्स इनल हैं पुल दो अईनने तीन की तूरी समय थे था तर्म सेख छाझरें काल जाए तौस्टक्ष घंड सेख टोन मे अलाडी यो अलाडी जीत पूर तोस आप जीते हैं जीत पूर जीपी पास आप जीता क्या करा चाहेंगे पहले आप अल्चित पूर तोस आप जीते ही पहले तोसा हारा है क्या स्टटजी रहे हैगी मैंड में बाज़ी करेंगे आप बलेवाजी करेंगे जीतना ठोटल शफिशेंट रहाएगा आप क्या चलाएगा सिंदी है 1995 ओके टीम चलिए बस्ट आफ लग इसमें इसमें जीत कुमें इसमें 11 मारी नाम इसमें जीत कुमें 11 मारी नाम इसमें ऑनलिए समें 12 मारी लग अजल उकन कुमें जीत कुमें 11 मारी नाम ऑय चलिए लन्यार सव जेनि मारी एंक का आड़ा दिस इन नियूस फॉम सेंटर जीतपूर जीपी ने तौस जीत के पहले गेंद बाजी करने का फैसर किया है और आमंतित किया है अलाडी जीपी के बले बाजों को बले बाजी करने के लिए लेस इंज़ाई दा सेकंड गेम अफ दिस नौकर टूनरमाइंट पूरे भरपूर आनंद लेकर किस मैच का आनंद लीजिए बहुत ही मज़ा आने वाला है कमाल के दशक कमाल के आउजन अक कमाल का लाइफ टेली कास्ट बिंगावल स्पोर्ट्स लाइफ हमारे यूट्यू चैनल में सब्सक्राब करें और इस मैच का अपने मोबाइस में आफ लाइफ सीधा पसाना भी देख सकते हैं मैं धने बाद देना चाहूंगा स्रानपुर ब्लॉक के तमाम युवाओं को जिन्हों ने इस शांदार टोनेमेंट का आउजन किया है शांदार किक टोनेमेंट हर साल के तरह इस साल भी हम सब इकटे हुए हैं स्वर्गे मानिक पध्याजी स्वर्गे पप्पो पध्याजी की याद में इस शांदार टोनेमेंट का आउजन अपने पूरे चरम पे थीक है भी बढ़ा बढ़ागा इस दब दब वहाद ब़र तो टीक हो जाएगा परस्ट समय इसलिए यह वैजर जादाम इसमें कर मसे बढ़ा है हजसे बढ़ा भार शेया है मजसे बढ़ा है मेजी जाए झाल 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 19 दन बिना किसे लुक्सान के 19 विदाट लॉस बला झाल बला झाल बला झाल मुला नेम प्लीज जान तो जान तो जान तो दूसरे वेकर के जारी है 19 दर बिना किसे नुकसान के अला डिकास गो अच्छी बले बाजी करते हुए राजा है इस ट्रैक पे शुर्बाम नन इस ट्रैक पे गेंद बाजी के लिए शौन तो पुरी तरह तयार अब सब कुछ ठीक हुआ है और ये शौर्ट देखिए ये कमाल का शौर्ट एक सख कवर के उपर से छेरन राजा इस ओन फाया अच्छी शुरुवात पाहिले दीर में गुड़ू भाई पाहिले सेजर में कहीने कहीन पर सेट करने में थोड़ा वक्त लगता है आप देखिए लगता है सब कुछ सेट हो गए आप सब कुछ मज़ा आएगा यह सौन्ड कॉलिटी पे बहुत अच्छी हो गई है और यह इको सौन्ड मैं का भी धन्यवाद कौन है इनका मेंज़मेंट में मिलन मिलन बहुत ही बेतरी सौन्ड कॉलिटी यहाँ पे हम लोगों को दिया है और भरपूर मज़ा आने वाला है इस्तफ़ा मोका असान सक कैच पहले विकेट का पतंग होता हुआ अलडी का राजा इसे पुल करना चाने तो लेकि बल्ले पर आई है नहीं है सीधा असान सकैच गेंज बास को देखर करें डउक़ाट में वापस पहले विकेट का पतंग होता हुआ अलडी इलेविन का अलडी जीपी जिनके शुरुआत बहुत छी लिया राजा जोंके बहुती ही बल्लेबासी कर रहे थे शौदा रंगे नीजी स्कोर पे कैच आठ होकर के परविलियन वापस दूसरों वकर खेश श्यांतों ने अपने टीम को पाइलिस अफ़ता दिलाई नीजी बल्लेबास अफ़ताब सब मिल के सयूग करेंगे तो इंशालला मैं उमीद करता हूँ कि बेटरी मैजमेंट बेटरी खेल का उधाना हम लोग पेश कर पाएंगे मैं अलडी के टीम के खलाली शमशेद अंसारी जमशेद अंसारी शमशेद उनका शुक्री आदा करना चाहूँगा कि वो हमारे साथ बने वे हैं श्यांतो शॉट पीज जिलेवी थी यहां पे क्यवले एकरन मिलेंगे अफ़ताब नए बलेबास जिन्होंने एकरन से अपना खाता खोला और एक करेंगा साथी स्कोर पहुँचा 26 एक विकट के नुक्सान पे सुबहम समना करेंगे श्यांतो का बहाँ जाती वी दिशाहिन गेंद बिल्कुल ये वाइड का इशारा हमारे अंपायर दुआरा आज के दीन का ये दूसरा मैच अपने पूरे चरम पे अलाडे के टीम ओ ब्यूटिफुल ट्राइव इस वाइड कवर की दिशाह में बहुत ही खुबसुरा श्याट था एक गान लेने में कामियाब हुए हैं बले बास शुबहम अफ्ता सामना करेंगे गेंद बास श्यांतों का एक विकट लेकर केम टीम को शॉट ये फ्लाड शॉट है जाएगी छेरत कमाल की बले बाजी आफ्ताब द्वारा फ्लाड शॉट है जाएगी छेरत दो ओवर की हुई समाप्ती ठाटीफोर बाद लॉस आफ वोन विकेट शॉटिस रन एक विकेट के नुकसान पे दो ओवर के समाप्ती के बाद नए गेंद बास गेंद बासी करने आए है सौरब जो के कौटाइंट से गेंद बासी करेंगे तीसरा ओबर अपने टीम के लिए अपना पहला ओबर सौरब गेंद बासी करेंगे बहले बाज शुबम का ओ माइगाड वाज शुबम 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 यहाल मेंद के साथ बासी करेंद छे रेंगे साथ इसकोर पहुंचा चालीस एक विकेट के नुकसान पे अच्छी वापसी गेंद बास और अब दुआरा अब गेम अपने बुड़े चरम पे जलते हुए किसरे अब खेल जारी है बले बास आफ़तावी स्ट्रैक पे हैं सामना करेंगे गेंद बास सौर अब का एक तालिस पे एक अलाडी का स्कोर ये नो बाल का इशारा हमारे अब पैर दुआरा बिलकुल ये फ्री हिट मिलेगा फ्री हिट ये फ्री हिट मैं समझता हूँ इस टूनमेंट के पहले दिन का ये पहला फ्री हिट है क्या इसका भरपूव लाब उठा पाएंगे बले बास अफ़ताव नहीं बहुत ये अच्छी डिलेवरी बिलकुल जड़े बिलकुल ठेकाने पर पड़ी गेंद कोई मौका नहीं बले बास पर शॉट खेलने का चतराई भरी गेंद बासी अनुभवी गेंद बास है सौरव लंबे कट के बेहतरी गेंद बास टेनी बास किकेट में एक बड़ा नाम इस दफ़ा मिड़ विकेट के दिशामें फिल्डर मौझूद हैंगे एक रन लेने में काम्याब हुएं और एक रन के साथ स्कोर पहुँचा 43 फो वन जी हमारे दर्शक जौभी भी हमारे साथ जुड़े मैं बता दू कि आज इस्टुनमेंट का सिधा परसारा आप देश सकते हैं बिंगाल स्पोर्स लाइब में अच्छी गेंद पुई तरह बीट के अब अले बास को और यह पहा जाती भी गेंद थी यह वाइड का इशारा अमपायर दुआ थोड़ी बाहा जाती भी जरू गेंद थी अमपायर ने इसे वाइड करा दिया अब तक दो एक्स्ट्रा इस उवर से आते वे यहां बेस्वरब एक और बाहा जाती भी गेंद और निश्ची दुप से इशाही गेंद वाइड का इशारा हमारे अमपायर दुआरा संगीत भटाचार जी हमारे अनुबवी अमपायर जे एस्टेट पैनल के आदोनों ही अमपायर है और हमारे लिए सब भागे की बाद दोनों ही अनुबवी अमपायर आज के अपनी भूमी का निवाते हुए इस टुनरमैंट की शान अशोबा बढाते हुए यह हलकी हादों से फिलिक किया है एकर लेने में काव्याब होंगे बहले बाद शुबव और मैं चाहूँगा कि और भी ऐसे कई भी टालेंटेट कमिंटेटर होंगे जो हमारे कमिंटी में मौझूद होगे तो मैं उनसे अन्रोथ करोगा जरूर हो हमारे साथ कमिंटी में भी हिस्सा ले हमारे साथ जुगरबंदी करे अवास तो आई है अवास तो आई है जी हाँ बिलकुल आई है एच लगा, कॉर्ट बिहाइंड और ये दुसरे विकेट का पतंग हुआ अफ्ताब के रूम में दो विकेट हुआ जी, तीन ओवर की समाप्ती पे 46, दो विकेट के नुक्सान पे नए बलेबाज, सनाओल आएं बलेबाजी करने जिनका पिछता सीजन काफी अच्छा गया था आशा करता हूँ कि इस बार भी वो अच्छी बलेबाजी देखने को मिलेगी नए बलेबाज, अपने टीम का चौधा ओवर लेकर आएं शैन्तो दूसरा ओवर माइंका ओ, अच्छी गेंद अच्छा पेस तपखाने के बाद काफी तेजी के साथ अंदर आई गेंद ठीक, रोज जारा यह बहाँ जाते हैं, निशी तुम से यह वाइड मिलेगा स्वार्गे मानिक उपद्दिया, जी आस, स्वार्गे पप्पु उपद्दजी के मिमोरियल क्रिकेट नौकर टुनरमाइंड का आज का पहला दि अच्छी डिलेवरी बिल्कु ठिकाने पे पड़ी गेंद मैं समस्ता हूँ कि ऐसी गेंद बादी करने की ज़रूत है जिसना शुरुआत अच्छी रही थी हम कहीं ने कहीं वापसी किये गेंद बादों ने और मैं समस्ता हूँ कि बहुत इस शांदार गेंद बादी श्यान तो दौरा दाया हाथ के गेंद बाद हैं जो कि अपने सटीक लाइन और दिशा में गेंद बादी करते हुए कोई मौका नहीं बहले बाद के पास शौट खिलने का और कहीं ने कहीं ये दर्शाता है कि बेतरी गेंद बाद है ये इस दफ़ा फुल टॉस ओ बहुत यची है फट यहाँ पे निश्ची दूरूप से यहाँ पर बादी मुचाईए इस खिलाली ने कैश लेने का मौका जरूद आली काफी तेज गें गेंद लेकिन एकर लेने में काम्याप एकरंगे साथ इसकोर पहुंचा 48 दो विकर्ट के नुक्सान पे नए बले बाद सनाउल इनसे काफी उमीदे दाने हाथ के एकरा अकरमक बले बाद है ये शॉट है जाएगी सिदा हाथों में ओ माई गाड फर्स बॉल इस दफ़ा लॉंग ऑन के उपर से खेलना चाहते थे शॉट बले पे आई नहीं गेंद और पहली गेंद में कैश दे बैठे सनाउल कहीं न कहीं है निराशा बरा महौल अलाडी का महतोपूर विकेड गिरता हुआ दीसरे विकेड का पतंग श्यांतों ने दिलाई खामियाबी सनाउल जो के बहतरीन बहले बास थे अशाई थी उनसे ओवरफीस डिलेवरी थी ये उठा के खेला जादे लॉंग ओउन को किलियर करा जादे लिए किलियर बॉंडी करने की चाहा में बिल्कुल बल्ले पे टाइम नहीं कर पाए गेंद को और इस तरह से बहुत ही महतोपूर विकेड गिरता हुआ अलडी का हे मांशू निव बैट्समनी शैंतोग की बेतरी गेंद बाजी जारी तिसरे विकेड का पतंग हो चुका है स्कोर फॉर्टी एट फॉर्ट्री चौता ओवर का खेल चारी यूट्यूब चैनल पे हमारे आज के लाइफ टेली कास्टर बिंगॉली स्पोर्ट्स को बिल्कुल लाइफ करें बिल्कुल सबस्क्राइब करें शांदार वातवरंस शांदार मौहौली ये शांदार आयोजर्ट और सबसे वली बाज शांदार दर्शक जब भी यहाँ पे आता हूँ ऐसा लगता है बिल्कुल ही लिस्टेशन पे अपनी मैच को हो बिल्कुल अपनी आँखों के सामने से शांदार मैच देख रहे हैं है मांशू बाए हाथ के बले बास खाता कोलने में काम्याब होए पहला रन उनके बले से आते हुआ अब तु रिडी हैं मांशू एक रन मिलेंगे और एक रन के साथ ये पच्चास रन भी पूरे होते वे जी हाँ बिल्कुल चार ओवर की समाप्ती पे अलडी का स्कोर पच्चास रन तीन विकेट के नुक्सान पे चार ओवर पच्चास तीन विकेट के नुक्सान पे 50 बाद लॉस और त्री विकेट आफ्टर फो ओवर सौराप कंटिनियो है अपना दूसरा और टीम के लिए पाच्चवावर लेके आएं सौराप सामना करेंगे बहले बाद शुभाव एच गॉन जोड़े विकिल का पतंग होता हुआ जोड़े विकिल को अब याया अबिन पाल करें अबिन पाल मैं समस्ता हूं कुद्डू भाई कि यहां पर जो विक्टे गिरी है स्कोर रनेट तो काफी अच्छे हैं यहाँ पर पचास पर चार हो गए हैं लेकिं यहाँ पर कहीं ने कहीं क्यूंकि आप जो शेश ओवर बागी बचे हैं मैं समझता हूँ यहाँ पर बहुत बढ़ी जिम्मेदारी रिस्पॉसिबिर्टी है अमीद पॉल के उपर एक अंगे साथ खाता खोलते हुए अमीद पॉल एक दिग्यच किकेटर है टेनिस बॉल किकेटर का बहुत बड़ा नाम अमीद पॉल और मैं जिन्दा हूँ वाइंस वाइंस बड़ाइंस वाइंस बड़ाइंस डॉन्ट माइंड है फुड़ा ऐसा करें अच छमका रोजे ब्रैटपोली उतरहों अभी अरे धनवाद में है यह हवामे गेंद बहुत देदर लिगिया मौका था यहां पे सेफ करने का लिगि यहां छेर है कि एपानशु के भल्ले से आते हुए कि वाह पिगा रंदास कि कही ने कहीं गेंदबास थोड़े निराश लग रहे हैं क्योंकि थोड़ी सी कोशिश लगता तो निश्ची दूप से ये छगा से वह सकता था वाइट का इशारा हमारे अंपायर दुआरा हमारे दोनों अनुबवी अंपायर संगीत बड़ाचाजी जी और बाला जी जे एस सीए के स्टेट पैनल के दोनों ही अंपायर आज हमारे स्केल की शुबा बढ़ाते हुए ओ अच्छी गेंद बिलकुर आटैकिंग करना चाहते हैं बले बाज आटैक करना चाहते हैं इस गेंदबास को लेकिन कमाल की गेंदबास ही जतकी तरीफ की जाए कम सौराफ जो कि आनुपे भी केंद बास है कोई मौका नहीं देने बाले बास को शॉट खेलने का है माशू जो कि यूआ बाले बास है कहीं न कहीं आमीत पॉल उनके एक ट्रिप्स देते हुए वो बिल्कुल एक सीनियर खिला ली है वो जानते हैं कि कैसे यहां पे पांटरशी बिल्ड करने के जरूवत है और दोनों टीम दोनों ही टीम काफी बालेंस टीम आला डी लेकिन दिश टाइम स्टेट दे फिल्ड अनदर विकीट गॉस जान है वट आ बॉलिंग भाई सौरप क्या गेन बाजी है कमाल की गेन बाजी यह पांच्वा विकीट का पतंग होदा इस ओवर से दो विकीट आते हुए सौरप के नाप एमाशो को चलता किया अलाडी जीपी का पांच्वा विकीट किरता हुआ अजर उद्दीन यह पांच्वा विकीट का पतंग होता हुआ सौरप की कमाल के गेन बाजी जारी है नए बलेबाज अजर अजर उद्दीन कलाईयों के बाश्चा करनाव अपने सुना होगा इस दफ़ा अच्छी ओवर की समाप्ती यहां पे बहुत ये शांदार ओवर रहा है सौरप का और यहां पे पांच ओवर की समाप्ती हो चुकी है पांच ओवर की समाप्ती पे स्कोर पहुचा 58 पांच विकेट के नुक्सान पे 58 पर 5 आफटर 5 यहां सौरप की जतनी भी तारीफ की जाए वो कम है क्योंकि मैं समझता हूँ कि बहुत ही बेतरी न बहुत ही किफाइथी गेंदाजी उन्होंने की है अपने टीम के लिए सौरप जिन्होंने पिछले ओवर में दो सफल दाए अपने नाम की 58 पर 5 आफटर 5 यहां से मैं आशा करता हूँ कि अज़र आमीद पॉल के बीच साजिदानी की जरुवत मैफूस अच्छे पेसर है मैफूस जो के टीम का छटा अपना दूसरा ओवर लेके आए गेंद बाजी करने के लिए कौडर एंड से दाएने हाथ के यह मौका बना है लेकिन गेंद गिरिगे नो मैस लाइन पे अच्छी कोशिच यहां मैफूस द्वारा अच्छी रनिक दी ने कि थोड़ी से यहां पे गेंद के लाइन तक नहीं पहुँच पाएं कहीं ने कहीं आपे थोड़ी से डिस्टरवेंस हुआ था लेकिन महफूस एक बेहतरी गेंद बास अभी तक मैं गेंद बासी से बिल्कुल परभावित हुआ हूँ जिस्टरव गेंद बासी किये जित्पूर के टीम ने टॉस जित के बेल गेंद बासी करने का फैसला सही साबित होता हुआ ये कट किया है मौका चुका सीधे हाथों में गई थी गेन लेकिन यहाँ पे कैश ड्रॉप ओहो कैश ड्रॉप बहुत ही शोटा फॉर्मेट में आपको कैचेस पकडने होंगे तेक दा कैचेस वीन दा मैचेस है ये चेटा हुआ का खेल जारी बिल्कुल हमारे पलाश भाई और गुडू भाई के दुआरा बिल्कुल अलाझट यह चेंपियन थी अक्षे लाइट लाज़ चेंपियन थी ने एटी अलाझट बिल्कुल यही निश्ची दूप से लेक बाई का इशारा मिलेगा और यह चारन लेक बाई बॉंडरी आते वे यहां कहीं ने कहीं रन आने चाहिए चाहिए जिस तरीके से भी आए यहां पे रनों की जरुवत है आलडी के टीम जो लास्ट यह चैंपियन रही है इस तफ़ा शुरुआ थोड़ी है चैनली के मैं आशा करता हूँ कि कभी भी शेश काई काफ़ी ओबर रखें बाबाकि अमीद पॉल नॉन स्ट्रैक पे हैं काफ़ी उमीदें उनसे असा कलाईयों के जादूगर ये बेतरी ना पकड़ने बिल्कु गैप में जाएगे गेल सीमा रेखा के बाहर चर दू टू कंजिक्यूटिव बॉंडरी है इस चौके के साथ ओवर की बिसम आपती वीच्छे ओवर की सम आपती पे 69 जी हाँ मैं ये कहना चाहूंगा गुडू भाई की जिस तरह से रनेट जा रहे है वो काफी अच्छी है च्छे ओवर में 69 के स्कोर लगभग 12 का रनेट है मैं समस्ता हों की ये अच्छा रनेट है और यहां से जो लास्ट सेश दो ओवर अखेल बाकी है मैं आशक करता हूँ कुछ बड़े हिट देखने को मिलेंगे अमीद पॉल आज़र दोनों की अच्छी बल्ले बाजी जारी अमीद पॉल इस्ट्रैक पे गिन बास बापी अपर टीम का साथवा उबर लेकर आए हैं कमाल की साथ माँबा का खेल बापी सामना करेंगे अमीद पॉल को फॉल टॉर जिलिवरी यार ये शाट यह वाइन लेक के दिशा में चार रख अमीद पॉल की ने शुरुआत कर दी है मैं समस्ता हूँ खराब गेंती हैं सही दिशा देखाया चार रख इस दफा फिर से पॉल लेक की दिशा में खेलने की कोशिश थी लेकिं बहले पर आई नहीं गेंड कोई रख नहीं अच्छी वापसी गेंड़ बास बापी द्वारा अच्छी गेंड यहां पर बाहा जाती वी गेंड अच्छा अच्छी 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 तरीके से बाल बाहा निकली है कोई मौका नहीं बले बास आमीद पॉल के पास अब तक यह बहुत बड़ा जाए यह जिहां बिल्कुल यह नबे मिटल नमा च्छका शांदार बले बासी अमीद पॉल के द्वारा जैसा मैंने कहा कि बहुत ही बड़ा नाम तेनिस बाल किकन के बहुत ही बड़ा नाम अमीद पॉल जब तक क्रीस पे हैं आशाए बनी हुई है एक अच्छी कॉंपेटिटिव टोडल स्कूर बोर्ड में लग सकते हैं आलाडी लास्ट यह चैंपियन अमीद पॉल शॉट पीजलेविती आच्छी पिकट और लेंद और बेतरी शॉट मिड़ विकेट के दिशा में छे रड़ कमाल की बले बार्जी इस दफ़ा बहार जाती ते गेन निश्ची दूप से यह वाइड मिलेगा जी हां बिल्कुली वाइड यह कुछ महगा ओवर साबीत होता हुआ बापी का इस वाइड के साथ इसकोर पहुंचा 80 एटी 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 वो फाइड साथ महबा का खेल जारी असी पांच विकेट के नुकसान पे हमारे यूटूब चैनल पे आप इस गेम का सीधा परसान देख सकते हैं बिंगाली स्पोर्स लाइट के दुआरा प्लीज चैनल को सब्सक्राब करें यह एक और फूल टॉस गेम थी बल्ले पे आई नहीं मातर एक रण मिलेंगा अमीद पॉल को कहीं ने कहीं निराश होंगा अमीद पॉल असर इस ट्रैक पे सामना करेंगे गेंद बास पापी का 81 पर 5 इसी डॉट गेंगे साथ ओवर की भी समापती हुई साथ ओवर की समापती पे 81 पांच विकर के नुक्सान पे का 51 बास ड्रह वाने करे दो हो जब रदास प्रोथ Karina कि अथ हो एी प्लाव टारी । साथ ओवर की इस समाप्ती पे 81 पाँच विकेट के नुकसान पे कमाल के ये मैक्ष होता हुआ 81 पे 5 सची ड्राइट किया सिधा फिल्डर के हादों में गई गेंड कोई रेंड नहीं सची टीम के आखरी ओवर लेकर आएंगेंड बाजी करने के लिए बले बाजी है अज़ा ओम अमीद पॉल को फुल चास ये सही दिशा खराब गेंड और सही दिशा छे रड़ अमीद पॉल के बले से जबदस शाट उनिस के इनेजी स्कोटर में मलने बाजी करुधाएं अमीद पॉल хотел करता हूं कि अपने टोटल को एक बेतरी इन टोटल के होल लेके जाएंगे और इनके पास भरपूर मौका अमीद पॉल जो कि अच्छी बली बाजी कर रहे हैं पिछली के इंदे में शांदा छक्का जड़ा था और यूवा गेंबा सची कहीं दबाव में नज़र आते हुए कमाल की ओवापसी ओ वाड़ बॉली ओ वाड़ बॉली यूवा गेंबास हैं जिस तरह से गेंबासी की हैं वो पश्रचा करनी पड़ीगी आच्छी परतिवा है दायने हाथ के यूवा गेंबास जिन्हों हमीद पॉल के सामने इतनी बेतनी गेंबासी कर रहे हैं जरूर इसमें एक खास बात है यही प्रेटफॉर्म परदान करता है लेट बैंक का यह किगे डॉनमेंट जहां पर यूवाओं के मौका मिलता है अपनी परतिवा दिखाने का और यह शांदार इस मौके को बहुत अच्छी तरीके से फाइदा उठाया है गेंबास सचीन ने सही लाइन और सडीक लाइन में गेंद बाजी करने हैं बहुत ही बेहतरी गेंद बाजी ब्लॉक हॉल में गेंद बाजी करने में काम्याब रहें कोई मौका नहीं बले बाज अमीद पाल के पास शॉट खिलने का ये कंपेटिशन सीनियर अज जुनियर के बीच कमाल का ये मुकाबला लाजवाब मुकाबला सचीन वसस अमीद पाल इस ब्यूटिवल शॉट इस टाम स्टेट अज़ अज़नी वन रन कि नाइस बॉलिंग सचीन अज ये करें के साथ इनिंग के समाप्ती और ओवर की भी समाप्ती आठ ओवर की समाप्ती पे 88 जी हाँ अपाची जी हाँ बुलू कला की जो अपाची गाली है जारकर जे एच टुवान एफ सिक जिरो टूवर सिक जिरो टुवान अपाची गाली उनमें चाभी लगी भी थी गुड लख है कि हमारे कमीटी के मेंबर्स ने वो चाभी को अपने हाथ में ले लिया है किरपिया अपने अपनी गाली की हैफाज़त करें बेतरीन से अपने गाली को सही जगें पर रखें और चाभी ना लगाए अपाची क्या अपाची गाली की चाभी वो गाली में लगी वी थी अक्षे जी ने और उनके टीम के लड़कों ने चाबी को अपने हैंड ओवर किया है कमिन्ट्री पाइनल जहां पर यहां पर यहां पर लाइव हो रही है वहां पर चाबी रखी भी है जिसकी भी वो चाबी है अपाची गाली 6021 जिसकी भी वो चाबी है किर्पिया वो चाबी लेके जाए नेक्स मैच बासुदेब पुछ जिमारी जीपी बर्सेस फुलवरिया जीपी बिल्कुल तयार रहें इसके बाद बिल्कुल तयार रहें बासुदेब जिमारी जीपी बर्सेस फुलवरिया जीपी बासुदेव जी मारी वसेस फुल वरियर जीपी करेंगा उतिना बुलिएगा कैना बाई आपके उतिना जब रहेगा आपके आपके चाहिएगा का अधा सिर्च भास रहिए फ्सवारा बांकि टाता से वाटवड़गा गाङू अधार का लेक्षित जायए झाल झाल कि अ. झाल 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 झाल